Welcome to Tele News 24। आज हम बात करने वाले हैं नोएडा के 10 टॉप टूरिस्ट प्लेसेस के बारे में। नोएडा में घूमने के लिए वैसे तो बहुत सारे टूरिस्ट डेस्टिनेशन मौजूद हैं, चाहे वो मॉल्स हो या फिर एडवेंचर्स पार्क हो या फिर क्लब्स हो। नोएडा में हर उम्र के लोगों के लिए कुछ ना कुछ जरूर मौजूद है। यहाँ पर इतिहास प्रेमियों के लिए बहुत सारे म्यूजियम्स और हिस्टोरिकल पैलेसेस भी मौजूद हैं, जिन्हें आप अपनी वीकेंड पर अपनी ट्रैवलिंग लिस्ट में शामिल कर सकते हैं। अगर आप दिल्ली या फिर गुड़गांव की जगह को देख देख कर बोर हो चुके हैं तो इस बार आप अपने वीकेंड को नोएडा की इन खूबसूरत और मज़ेदार जगह पर स्पेंड करने की प्लानिंग शुरू कर दें। तो चलिए देखते हैं भारत के प्रगतिशील नोएडा के 10 सबसे उम्दा स्थानों को। नंबर वन की बात करें तो नंबर वन पर हमारी लिस्ट पर है स्नो वर्ल्ड। जी हाँ, चाहे गर्मी हो या फिर सर्दी हो, आपको यहाँ बर्फ़ ही बर्फ़ देखने को मिलेगी। अब आप ये सोच रहे होंगे कि नोएडा में ऐसी कौन सी जगह है जहाँ पर स्नो पड़ने लगी, तो हम आपको बता दें ये जगह कहीं और नहीं बल्कि डीएलएफ मॉल सेक्टर 18 के अंदर ही स्नो वर्ल्ड के नाम से मौजूद है। नोएडा के सेक्टर 18 में मौजूद यह स्नो वर्ल्ड एक थीम पार्क के रूप में मौजूद है। यहाँ का तापमान लगभग माइनस अठारह डिग्री पर ही रहता है, जिस वजह से ये जगह लोगों के बीच में एक एडवेंचर के रूप में सामने आई है। यहाँ आप अपने दोस्तों परिवार वालों के साथ skiing, ice skating, snow sledging और बर्फ को हाथों में लेकर एक दूसरे के साथ खूब मस्ती कर सकते हैं। आपको यहाँ एडवेंचर्स एक्टिविटीज़ के लिए सभी इंपॉर्टेंट गियर्स भी मिलेंगे ताकि आपको किसी भी चीज़ की चिंता ना करनी पड़े। नोएडा में सबसे अच्छे पर्यटक स्थलों के रूप में स्नो वर्ल्ड एक अच्छा वीकेंड स्पेंड करने के लिए बेस्ट जगह है। अब हम बात करते हैं नंबर दो की, तो नंबर दो पर हमारी लिस्ट में है नोएडा गोल्फ कोर्स। जी हाँ, नोएडा में घूमने की जगह की लिस्ट में नोएडा गोल्फ कोर्स भी शामिल है। इंडिया के बेस्ट गोल्फ कोर्स में से एक नोएडा गोल्फ कोर्स सेक्टर तिरालीस में मौजूद है। यहाँ पर आप गोल्फ की प्रैक्टिस कर सकते हैं। इसके साथ ही यहाँ आपको वर्ल्ड क्लास सुविधाएं भी मिलती हैं। अगर आप नोएडा गोल्फ कोर्स जाते हैं तो यहाँ आपको coffee shop, restaurant, bar, pubs, swimming pool और लाइब्रेरी जैसी चीज़ों को एंजॉय करने का मौका मिलता है। मैदान में ब्रिटिश और मराठा सेनाओं के बीच युद्ध की स्मृति की एक ऐतिहासिक स्मारक भी है। कुल मिलाकर नोएडा गोल्फ कोर्स शहर का एक महत्वपूर्ण हिस्सा रहा है और इस वजह से नोएडा की यह डेस्टिनेशन एक देखने लायक डेस्टिनेशन है। अब हम बात करते हैं नंबर तीन की। नंबर तीन पर जो हमारी लिस्ट पर है वो है द ग्रैंड वेनिस मॉल। जी हाँ, जैसा कि नाम से ही पता चलता है, ग्रैंड वेनिस मॉल आपको ग्रेटर नोएडा के अंदर वेनिस में होने का एहसास कराता है। मॉल के अंदर एक आर्टिफिशियल नहर है जहां आप गोंडाला राइड का मजा भी ले सकते हैं। यहां आप इटालियन गाने का भी मजा ले सकते हैं। यहाँ एक फूड कोर्ट भी मौजूद है, यहाँ आप हर तरह के फूड्स का भी इंजॉय कर सकते हैं। ये ग्रेटर नोएडा में घूमने के लिए एक बेस्ट टूरिस्ट डेस्टिनेशन है। मॉल में लगी रोमन मूर्तियाँ आपको वाकई में वेनिस में घूमने का एहसास दिलाती हैं। साथ ही मॉल में आपको बता दें ढाई सौ से अधिक स्टोर्स है जहां आप एक से एक ब्रांड्स की शॉपिंग कर सकते हैं। और नंबर चार की बात करें तो नंबर चार में हमारी लिस्ट में है बॉटेनिकल गार्डन। जी हाँ, अगर आप प्रकृति प्रेमी हैं तो अब आपको घूमने के लिए पहाड़ों पर जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब आप नोएडा के अंदर ही कम वक्त में प्रकृति का सुंदरता का मजा ले सकते हैं। इसके लिए आपको नोएडा के बॉटेनिकल गार्डन जाना होगा। ये एक बेहतरीन टूरिस्ट प्लेस है। यहाँ आपको कई तरह के फूल और पेड़ पौधे देखने को मिल जाएंगे। इसके साथ ही यहाँ कई तरह की चिड़ियाँ और अन्य पक्षी भी मौजूद हैं। शहर की भागदौड़ के बीच में सुकून का वक्त गुजारने के लिए बॉटेनिकल गार्डन एक शानदार डेस्टिनेशन है।
नंबर पाँच की बात करें तो नंबर पाँच पर हमारी लिस्ट पर है वर्ल्ड ऑफ वंडर। जी हाँ, अगर हम नोएडा में घूमने की जगहों की बात करें तो सबसे ऊपर world of wonder theme park ही आता है। वाव के रूप में लोकप्रिय ये थीम पार्क 10 एकड़ भूमि में फैला हुआ है, जिसमें राइड्स और वाटर राइड्स भी शामिल हैं। वाटर पार्क जो वर्ल्ड ऑफ वंडर का हिस्सा है, नोएडा के लोगों को गर्मी के मौसम में ठंडक और मनोहरता का एक अद्वितीय अनुभव कराता है। यह विभिन्न उत्कृष्ट राइड्स, वाटर स्लाइड्स और फॉर्मल पुल है, जो अधिक जीवन की भागदौड़ में एक छोटी सी राहत प्रदान करता है। यही अगर हम बात करें यहाँ की एंट्री फीस की तो यहाँ चिल्ड्रन के लिए सात सौ निन्यानवे रुपये और यंगस्टर के लिए नौ सौ निन्यानवे रुपये और उसके साथ ही सीनियर सिटीजन के लिए पाँच सौ रुपये की फ़ीस है। अब हम बात करते हैं नंबर छः की। नंबर छः पर जो हमारी लिस्ट में आता है वो है राष्ट्रीय दलित प्रेरणा स्थल। भारत के दलित नेताओं के सम्मान में निर्मित राष्ट्रीय दलित प्रेरणा स्थल एक स्मारक है, जिसे नोएडा के सबसे लोकप्रिय हैंगआउट स्थानों में गिना जाता है। यह स्थान बयासी एकड़ से अधिक के विशाल क्षेत्र को कवर करता है और इसे छह सौ पचासी करोड़ के बजट पर बनाया गया था। यहाँ पर आपको बता दें, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, काशीराम और मायावती सहित कई प्रमुख दलित हस्तियों की प्रतिमा है। वीकेंड बिताने के लिए ये जगह एकदम परफेक्ट है और ये जगह नोएडा सेक्टर पचानवे में स्थित है, जो रोजाना सुबह 11 बजे से शाम 5 बजे तक खुलती है। यहीं अगर बात करें तो यहाँ की एंट्री फीस की, तो यहाँ की एंट्री फीस पंद्रह रुपये है। अब हम बात करते हैं नंबर सात की। नंबर सात पर जो हमारी लिस्ट पर है वो है बुद्धा इंटरनेशनल सर्किट। क्या आपको पता है कि नोएडा में भारत का पहला और अभी तक का अकेला इंटरनेशनल मोटर रेसिंग सर्किट है, जिसका नाम है बुद्ध इंटरनेशनल सर्किट। जी हाँ, अगर आपको रेसिंग इवेंट्स में जाने का शौक है तो आप यहाँ जा सकते हैं। यहाँ आपको शानदार रेसिंग टूर्नामेंट्स देखने को मिल जाएंगे। बुद्धा इंटरनेशनल सर्किट जाने के लिए आपको नोएडा के परी चौक से यमुना एक्सप्रेसवे पर जाना होगा। यहाँ सर्किट यमुना एक्सप्रेसवे से सटा हुआ है। अब हम बात करते हैं नंबर आठ की। तो नंबर आठ पर जो हमारी लिस्ट पर है वो है ओखला वर्ल्ड सेंचुरी। जी हाँ, प्राकृतिक प्रेमियों के लिए नोएडा में एक और घूमने के लिए काफ़ी शानदार जगह है नोएडा वर्ल्ड सेंचुरी। जी हाँ, ये जगह उत्तर प्रदेश के टूरिस्ट प्लेसेस में शामिल है। वर्ल्ड सेंचुरी का एरिया तकरीबन 35 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। यहाँ पक्षियों की 300 से ज़्यादा स्पीशीज मौजूद हैं, इसलिए यहाँ दुनिया भर से लोग पक्षी देखने आते हैं। अगर आप यहाँ जाना चाहते हैं तो आपको तीस रुपये का टिकट लेना होगा। अब हम बात करते हैं नंबर नाइन की। जो नंबर नाइन पर हमारी लिस्ट पे है वो है किड जानिया। जी हाँ, अगर आप अपने बच्चों के साथ नोएडा में घूमने की कोई मज़ेदार जगह को देख रहे हैं तो आपको अपनी ट्रैवलिंग लिस्ट में किड्स जानिया को जरूर शामिल करना चाहिए। छोटे बच्चों के लिए ये जगह काफ़ी कुछ सीखने वाली है। साथ ही यहाँ आपके बच्चे ढेर सारी मौज मस्ती कर सकते हैं। मनोरंजन के साथ साथ सीखने के लिए इस जगह पर सौ से अधिक एक्टिविटीज़ करने वाली चीज़ें हैं। किड्स जानिया आपको बता दें सेक्टर अड़तीस में जीआईपी मॉल के पास मौजूद है।
अब हम बात करते हैं नंबर 10 की। तो नंबर 10 पर जो हमारी लिस्ट पर है वो है डीएलएफ मॉल ऑफ इंडिया। जी हाँ, दिल्ली में आपको कई छोटे और बड़े मॉल्स देखने को मिल जाएंगे, लेकिन लोग ऐसी जगहों पर सबसे ज़्यादा जाना पसंद करते हैं जहाँ तरह तरह की दुकानें और मनोरंजन मौजूद होता है। नोएडा में ही एक ऐसा डीएलएफ मॉल मौजूद है जो लोगों के बीच काफ़ी फेमस है। इस मॉल में लोगों की भीड़ न सिर्फ वीकेंड पर देखने को मिलती है, बल्कि वीकेंड में भी आप अच्छी खासी संख्या में लोगों को यहाँ पर घूमता हुआ देख सकते हैं। नोएडा के सेक्टर 18 में लोकेटेड ये मॉल लगभग 2 किलोमीटर के डिस्टेंस में फैला हुआ है, जो इसे दुनिया का सबसे बड़ा मॉल बनाता है। दोस्तों, 5 पार्ट्स में डिवाइडेड इस मॉल में 7 फ्लोर है और इसमें 330 से ज़्यादा ब्रांड्स की आइटम देखने को मिल जाती है। अगर आपको हमारी ये लिस्ट पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को आगे शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you.